Hello students of class 10th, आज इस वीडियो में मैं आपको आपकी क्लास के फुटप्रिंट विदाउट फीट नामक बुक में से एक चैप्टर एक्सप्लेन करने जा रही हूँ, जिसका नाम है a question of trust. This is by Victor Canning. Question of trust एक, अ, एजेंट की कहानी है। इसके बारे में हम आइए जानते हैं। हॉरेस डैनबी एक अच्छा और ऑनेस्ट सिटीजन है। ये एक 50 साल के करीब उम्र का व्यक्ति है और अनमैरिड है। वो अपने घर में एक हाउसकीपर के साथ रहता है और ये हाउसकीपर हमेशा उसकी हेल्थ के लिए वरीड रहता है। वैसे डैनबी एक हैप्पी और हेल्दी मैन है, बट एक प्रॉब्लम है हे फीवर। हे फीवर एक एलर्जी होती है जिसमें आंखों से पानी आना, छींकना वगैरह सिम्टम्स दिखाई देते हैं। ये सीजनल भी हो सकता है और कभी-कभी हर मौसम में भी, अ, ये स-, किसी व्यक्ति को पूरे साल भी परेशान कर सकता है। पर डैनबी को समर्स में ही यही प्रॉब्लम होती है। उसका लॉक बनाने का बिजनेस है और, अ, उसके शॉप पे दो हेल्पर्स हैं। एक वो एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन है लेकिन कम्प्लीटली ऑनेस्ट नहीं है। उसे एक्सपेंसिव बुक्स पढ़ने का बहुत शौक है, इसलिए हर साल वो पूरी प्लानिंग करके एक सेफ यानी एक तिजोरी लूटता है। बाकायदा पूरी प्लानिंग के साथ कि वो कब क्या कैसे करेगा। पूरी प्लानिंग करने के बाद वो एक सेफ लूटने के लिए तैयार होता है। एक बार में इतना पैसा लूट लेता है कि पूरे साल तक वो अपनी पसंद की बुक्स खरीद सके। और ये बुक्स खरीदने के लिए वो एक सीक्रेट एजेंट की हेल्प लेता है। एक सीक्रेट एजेंट के थ्रू अपनी पसंद की बुक्स ऑर्डर करके मंगवाता है। इस साल जुलाई में उसने फिर से एक रॉबरी प्लान की है। उसे पूरा विश्वास है कि बाकी की रॉबरीज़ की तरह ये रॉबरी भी कम्प्लीटली सक्सेसफुल होगी। इस बार शॉर्ट ओवर ग्रेंज में एक हाउस की उसने स्टडी की है। इस बार उसी हाउस में उसको रॉबरी करने का प्लान बनाया है उसने। उसके रूम्स, उसकी इलेक्ट्रिक वायरिंग, रास्ते, उसका गार्डन, सब कुछ उसने स्टडी कर लिया है। और इस समय वो घर में, उस घर में केवल दो सर्वेंट्स हैं और बाकी फैमिली लंदन जाने की तैयारी में है पूरे एक मंथ के लिए। डैनबी इस घर पर वॉच रखे हुए है। दोनों सर्वेंट्स, अ, आज मूवी देखने के लिए निकल रहे हैं तो डैनबी उनको जाते हुए देखता है और खुश होता है, पर उसकी नाक में खुजली होने से वो थोड़ा सा इरिटेटेड फील कर रहा है और वो गार्डन के पीछे की दीवार से घर में एंटर होता है। उसकी पीठ पर टूल से भरा एक बैग है जो उसको रॉबरी के टाइम पे हेल्प करता है। सेफ में 15,000 पाउंड्स की कीमत के ज्वेल्स हैं। अगर वो एक एक करके भी उनको बेचे तो उसके बदले में उसे 5,000 मिलेंगे जो अगले साल तक के लिए इनफ होंगे। और उसे पता है कि मार्केट में तीन बहुत इंटरेस्टिंग बुक्स सेल के लिए आने वाली हैं, इसलिए अब उसे उन बुक्स को ख़रीदने के लिए पूरा पैसा मिल जाएगा, ये वो इस बात की उम्मीद करता है।
डेनबी ने हाउसकीपर को चाबियाँ किचन के डोर पर टांगते हुए देखा था। अपने अपने ग्लव्स पहनता है वो और उस चाबीज़ को पिकअप करके वो लॉक से उस किचन का दरवाज़ा खोल देता है। किचन में एक कुत्ता लेटा हुआ था, वो कुत्ता हिलता है और हल्की सी आवाज़ करके और फ्रेंडली वे में उसके सामने पूँछ हिलाने लगता है। डेनबी ने कहा, ऑल राइट शेरी, क्योंकि वो जानता था कि कुत्तों को चुप करने का यही एक तरीका है कि उसे थोड़ा प्यार से और उसके प्रॉपर नाम से उसे बुलाया जाए तो कुत्ते रिएक्ट नहीं करते हैं। सेफ ड्राइंग रूम में एक बड़ी सी पेंटिंग के पीछे थी और वो पेंटिंग बहुत बुरी और ख़राब हालत में थी। वहाँ एक बड़े से बोल में फ्लावर्स रखे हुए थे, उसकी वजह से डेनबी को छींकें आने लगी। उसने अपना बैग नीचे रखा और आराम से काम करने लगा। उसे पता था कि उसके पास पूरे चार घंटे हैं, क्योंकि चार घंटे से पहले सर्वेंट्स मूवी देख के वापस नहीं लौटेंगे। सेफ खोलना उसके लिए कोई ख़ास मुश्किल काम नहीं था, क्योंकि उसका काम ही लॉक्स बनाने का था, इसलिए लॉक्स के बारे में उसे पूरी इन्फॉर्मेशन थी। सेफ का अलार्म ख़राब क्वालिटी का था। उसने उस क्वालिटी उस उसका तार काटा और फिर बहुत ज़ोर से छींका, क्योंकि फ्लावर्स की स्मेल बहुत तेज़ थी। वो सोच रहा था कि अमीर लोग कितने लापरवाह होते हैं, क्योंकि उसने इस घर के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन एक मैगज़ीन से कलेक्ट की थी, जिसमें इस घर के बारे में, इसके घर के कंस्ट्रक्शन के बारे में पूरा प्लान दिया हुआ था। यहाँ तक कि ये भी बताया गया था कि इस घर में कहाँ किस कमरे में एक पेंटिंग के पीछे एक सेफ़ है। फूलों के कारण उसे परेशानी हो रही थी। उसने अपने रुमाल से अपनी नाक को कवर किया। तभी डोर पर से एक लेडी की आवाज़ आई कि ये क्या है, ज़ुकाम या हे फीवर? बिना सोचे डैनबी ने एकदम से जवाब दे दिया, हे फीवर, और फिर बहुत ज़ोर से छींका और अचानक चौंका। पीछे पलट के देखा तो पीछे खड़ी हुई औरत उससे बोलती है, तुम्हें सिर्फ ये जानने की ज़रूरत है कि तुम्हें ये एलर्जी किसी ख़ास पौधे से है या हर तरह के फ्लावर और पौधे से तुम्हें ये एलर्जी होती है, और साथ ही साथ तुम्हें डॉक्टर को भी दिखाना चाहिए। डैनबी ने देखा कि वो एक यंग लेडी थी जो कि बहुत सुंदर और रेड ड्रेस में थी, यानी उसने रेड कलर की ड्रेस पहनी हुई है। शहरी उसके साथ था, यानी उस लेडी के साथ में खड़ा हुआ शहरी बड़े आराम से फ्रेंडली वे में पूंछ हिला रहा था। वो लेडी फायर प्लेस की तरफ बढ़ी और बोली, हर किसी को लगेगा कि मैं शहर से बाहर गई हुई हूँ, पर मैं सही समय पर लौट आई। पर मुझे ये नहीं पता था कि मेरे घर में मेरी मुलाकात एक चोर से होने वाली है। डैनबी ने बात को संभालने की कोशिश करते हुए कहा कि मैंने भी किसी फैमिली मेम्बर को घर में एक्सपेक्ट नहीं किया था, because I was also thinking कि आज आज सारी फैमिली लंदन के लिए बाहर निकल गई है।
हाँ ठीक है, पर अब क्या करोगे? ऐसा लेडी ने पूछा। डैनबी बोला, भागने की सोच रहा हूँ। लेडी बोलती है, अगर ऐसा करोगे तो मैं पुलिस को फ़ोन कर दूँगी। तो डैनबी बोलता है, मैं फ़ोन के तार काट के जाऊँगा ताकि आप कुछ समय तक मेरे खिलाफ कुछ ना कर सकें। लेडी बोली तो तुम मुझे मारोगे? डैनबी बोलता है, ओ नहीं, मैं तुम्हें डरा रहा था। लेडी बोली, पर डरा नहीं पाए। डैनबी बोलता है, बेहतर होगा कि तुम भूल जाओ कि तुम मुझसे मिली थी और मुझे जाने दो। लेडी बोलती है, क्यों जाने दूँ? तुम मुझे लूटने वाले थे, मेरी सेफ़ को लूटने वाले थे, अब किसी और को लूटोगे? सोसाइटी को तुम जैसे लोगों से बचाना चाहिए। डैनबी कहता है, मैं सोसाइटी के लिए ख़तरा नहीं हूँ, मैं केवल बहुत अमीर लोगों को लूटता हूँ और वो भी किसी अच्छे कारण के लिए। मुझे जाने दो, मुझे जेल जाने के नाम से ही नफ़रत है। मैं वादा करता हूँ कि मैं फिर कभी चोरी नहीं करूँगा। लेडी ने उसे क्लोजली ऑब्जर्व किया और फिर टेबल के पास पड़े सिल्वर बॉक्स से सिगरेट निकाली। उसे इम्प्रेस करने के लिए डैनबी ने अपने ग्लव्स उतारे और उसे लाइटर दिया। फिर बोला कि तुम मुझे जाने दोगी ना? लेडी ने कहा, एक शर्त पर। लंदन के लिए निकलने से पहले मैंने अपने हस्बैंड को प्रॉमिस किया था कि सेफ की सारी ज्वेलरी मैं बैंक में रख दूंगी, पर मैं उसे यहीं भूल गई और जल्दी जल्दी में निकल गई। अब मुझे याद आया कि मुझे आज शाम को वो ज्वेलरी किसी पार्टी में पहननी है। और, और इतना कहते ही डैनबी ने उसकी बात काटी और बोलता है, और तुम उसका नंबर भूल गई हो, ठीक है ना? चलो ठीक है, सब कुछ मुझ पर छोड़ दो, मैं एक घंटे में तुम्हारे जेवर सेफ खोल के तुम्हारे हाथ में रख दूंगा, पर इसके लिए मुझे सेफ तोड़नी पड़ेगी। तो लेडी ने कहा, कोई बात नहीं, मैं रिपेयर करा लूँगी और बस मुझे एक घंटे में सारे जेवर चाहिए। डैनबी ने आराम से कंफर्टेबली काम किया और एक घंटे के अंदर सेफ तोड़कर उसके जेवर उसके हवाले कर दिए और बहुत शांति से आराम से घर लौट आया। दो दिन तक उसने लेडी को दिया हुआ प्रॉमिस पूरा किया कि वो चोरी नहीं करेगा, यानी दो दिन तक उसने चोरी करने का कोई प्लान नहीं बनाया। पर तीसरे दिन जब उसे बुक्स बुक्स के बारे में ध्यान आने लगा तो उसने कहा कि कोई ना कोई सेफ तो लूटनी ही पड़ेगी, और लेकिन इस सेफ को लूटने का कोई भी प्लान वो बना ही नहीं पाया, क्योंकि दोपहर में पुलिस ने उसे उसी रॉबरी के लिए अरेस्ट कर लिया। उसकी फिंगरप्रिंट्स वहाँ मिले थे क्योंकि उसने अपने ग्लव्स उतार दिए थे लेडी को लाइटर देने के लिए, और उसके बाद वो ग्लव्स पहनना भूल गया था और उसने सेफ तोड़ी, तब फिंगरप्रिंट्स सेफ पर आ गए थे। और उसकी इस कहानी पर किसी ने भी विश्वास नहीं किया कि हाउस ओनर की वाइफ ने उससे सेफ तोड़ने के लिए कहा था। यहाँ तक कि ओनर की वाइफ, जो कि सिक्सटी इयर्स के आसपास एक शार्प टंग्ड लेडी थी, उसने भी कहा कि ये झूठ है, मैं हाउस ओनर की वाइफ हूँ और ये स्टोरी नॉनसेंस है। अब डैनबी जेल की लाइब्रेरी में असिस्टेंट लाइब्रेरियन है और अक्सर वो उस लेडी के बारे में सोचता है, उस यंग लेडी के बारे में जो कि बहुत ब्यूटीफुल और कॉन्फिडेंट थी। आज उसे एहसास हो रहा है कि वो खुद एक चोर थी और उसने डैनबी को चीट किया है। जब भी कोई उससे ये कहता है कि चोरों के भी कुछ उसूल होते हैं या चोर आपस में बेईमानी नहीं करते, तो उसे बहुत गुस्सा आता है क्योंकि उसका एक्सपीरियंस इस बारे में बहुत ख़राब रहा है। तो this was a summary of your chapter students. I hope आपको ये समरी पूरी समझ आई होगी और आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें।